नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे दोस्तों पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। यहाँ पर मैंने बत्तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह किया दोस्तों। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि हमने पियाजे से रिलेटेड जो थ्योरी है उसके बारे में बताया, हमें हमने अच्छे से आपको समझाया है। तो सबसे पहले तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, उसके बाद आप इन प्रश्नों को लगाइएगा। यहाँ पर मैं प्रश्न पढ़ूंगा और डायरेक्ट आंसर पढ़ूंगा, ज़्यादा समय नहीं लूँगा क्योंकि जो एग्ज़ाम है दोस्तों चार विकल्प पढ़ूंगा तो ज़्यादा टाइम ख़राब होगा, आपका ही ख़राब होगा, इसलिए मैं डायरेक्ट उसका आंसर बताऊँगा। यदि उस समय में भी आप उसका आंसर अपनी कॉपी में या फिर मेरे कमेंट्स बॉक्स में नहीं दे पा रहे हैं तो वीडियो को पुश करके उसका आंसर दे दीजिएगा। सबसे पहले तो आप वो वीडियो देख लीजिएगा, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर जाकर आप वो वीडियो देख लीजिएगा। कुछ मैं यहाँ पर मोटे तौर पर दोस्तों इनके बारे में बता देता हूँ। जो जिन पियाजे हैं इन्होंने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया है, आपको सभी को पता होगा ये। और इनकी जन्म की बात करें तो इनका जन्म हुआ था नौ अगस्त अठारह सौ छियानवे में, और इनकी मृत्यु की बात करें तो इनकी मृत्यु हुई थी सो सोलह दिसंबर उन्नीस सौ अस्सी में। अब पता ये आपको ये पता होना चाहिए कि कहाँ के रहने वाले थे, तो ये थे स्विट्जरलैंड के, याद रखना दोस्तों। और इन्होंने संज्ञानात्मक विकास को चार अवस्थाओं में विभाजित किया है, कौन कौन सी वो भी सुन लीजिए। हाँ, पहली अवस्था है शाब्दिक पेशी अवस्था, जिसको इंद्रियगामक अवस्था भी कहा जाता है। दूसरी अवस्था है पूर्व सक्रियात्मक अवस्था। तीसरी अवस्था है मूर्त सक्रियात्मक अवस्था, जिसको औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था के नाम से भी जाना जाता है। और चौथी अवस्था है अमूर्त सक्रियात्मक अवस्था। इनको याद रखिएगा, अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा, इसके बारे में पूछ लिया जाता है और इसी से रिलेटेड अभी दोस्तों प्रश्न आने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों उस वीडियो को देखिएगा, उसके बाद ही आप इस वीडियो को देखिएगा। तो यहाँ पर शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, पियाजे के अनुसार दो से सात वर्ष के बीच का एक बच्चा संज्ञानात्मक विकास की कौन सी अवस्था में है? आपके सामने चार विकल्प है दोस्तों, यहाँ पर मैं चार विकल्प नहीं पढ़ूंगा, डायरेक्टली इसका आंसर बताऊंगा। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा पियाजे के अनुसार दो से सात वर्ष के बीच का एक बच्चा संज्ञानात्मक विकास की पूर्व सक्रियात्मक अवस्था में है। तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर होगा दोस्तों डी वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन पियाजे के अनुसार बौद्धिक विकास का निर्धारक तत्व नहीं है? दोस्तों कौन सा निर्धारक तत्व नहीं है पियाजे के अनुसार बौद्धिक विकास का? तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा सामाजिक संचरण निर्धारक तत्व नहीं है पियाजे के अनुसार बौद्धिक विकास का। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा ए वाला। अगला प्रश्न है, पियाजे के सिद्धांत के अनुसार बच्चे निम्न में से किसके द्वारा सीखते हैं? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, आपके सामने चार विकल्प हैं, इसमें से आपको बताना है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा जो पियाजे के सिद्धांत के अनुसार बच्चे अनुकूलन की प्रक्रिया के द्वारा सीखते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा दोस्तों डी वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे अनुमोदन करते हैं कि पूर्व सक्रियात्मक अवस्था में बच्चे याद रखने में असमर्थ होते हैं। निम्नलिखित कारकों में से किसको उन्होंने इस असमर्थता के लिए जिम्मेदार ठहराया है? किसको दोस्तों असमर्थता के लिए जिम्मेदार ठहराया है? आपके सामने चार विकल्प हैं। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा विचार की अंतर्क्रमणीयता। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा दोस्तों डी वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे तथा वाइगोत्स्की के अनुसार एक रचनात्मक कक्षा कक्ष में अधिगम शिक्षार्थियों द्वारा स्वयं सृजित किया जाता है जो एक सक्रिय भूमिका निभाते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा दोस्तों डी वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के अनुसार विकास को प्रभावित करने में वह निम्नलिखित कारकों में से किसकी भूमिका महत्वपूर्ण होती है? किसकी भूमिका महत्वपूर्ण होती है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प हैं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा भौतिक विश्व के साथ अनुभव की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। तो यहाँ पर हमारा ए वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के चरणों के अनुसार इंद्रिय गामक अवस्था किसके साथ संबंधित है? किसके साथ संबंधित दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प हैं, इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण के निरूपण से संबंधित है। तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर होगा दोस्तों बी वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के अनुसार बालक सभी श्रेणियों की समस्याओं पर तार्किक विचार लागू करने में योग्य हो जाता है। यहाँ विकास निम्नलिखित में से कौन सी अवधि में होता है? कौन सी अवधि में होता है दोस्तों यहाँ विकास? आपके सामने चार विकल्प है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा यहाँ विकास औपचारिक क्रियात्मक अवधि में होता है। यहाँ पर ए वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार अमूर्त चिंतन कब विकसित होता है? जो अमूर्त चिंतन है दोस्तों कब विकसित होता है? आपके सामने चार विकल्प हैं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा जो अमूर्त चिंतन है वो औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था में विकसित होता है। तो यहाँ पर हमारा डी वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे मुख्यतः किसके क्षेत्र में योगदान के लिए जाने जाते हैं? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों और सामान्य सा प्रश्न है, आप चार विकल्प पढ़कर ही इसका आंसर बता सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा जो पियाजे मुख्यतः ज्ञानात्मक विकास के क्षेत्र में योगदान के लिए जाने जाते हैं। तो यहाँ पर बी वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, वह स्तर जिसमें बच्चा किसी वस्तु एवं घटना के बारे में तार्किक रूप से शुरू करता है कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प हैं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा उसे मूर्त क्रियात्मक अवस्था कहा जाता है। तो यहाँ पर डी वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय किसको जाता है? यहाँ पर चार विकल्प है, स्किनर को, पियाजे को, पावलोव को या फिर कोहलबर्ग को। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय पियाजे को जाता है। तो यहाँ पर बी वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने बच्चों से वस्तु स्थिति के विकास को समझाने में सहायता की है? किसने की है? पियाजे ने, फेस्टिंगर ने, एरिक्सन ने या फिर बेलाक ने। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा पियाजे ने बच्चों से वस्तु स्थिति के विकास को समझाने में सहायता की है। तो यहाँ पर ए वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास चरणों में से कौन एक सही नहीं है? दोस्तों कौन एक सही नहीं है पियाजे के संज्ञानात्मक विकास चरणों में? आपके सामने चार विकल्प हैं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान सही नहीं है पियाजे के संज्ञानात्मक विकास चरणों में। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा ए वाला। अगला प्रश्न है, पियाजे ने स्थानीकरण शब्द का प्रयोग किया है, कहाँ पर किया है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा नवीन पारिस्थितिकी हेतु समायोजन में पियाजे ने स्थानीकरण शब्द का प्रयोग किया है। तो यहाँ पर बी वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के अनुसार चार से छः माह में कौन सा संज्ञानात्मक विकास होता है? कौन सा संज्ञानात्मक विकास होता है दोस्तों पियाजे के अनुसार चार से छः माह में? तो यहाँ पर होगा आंख हाथ संबंध। तो यहाँ पर बी वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, संज्ञानात्मक विकास में वंशक्रम निर्धारित करता है, किसको करता है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा संज्ञानात्मक विकास में मस्तिष्क जैसी शारीरिक संरचना के मूलभूत स्वभाव को वंशक्रम निर्धारित करता है। तो यहाँ पर ए वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार संवेदी क्रियात्मक अवस्था होती कौन सी होती है दोस्तों? संवेदी क्रियात्मक अवस्था आपके सामने चार विकल्प है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा जो संवेदी क्रियात्मक अवस्था होती है वो जन्म से दो वर्ष तक की होती है। तो यहाँ पर ए वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के पियाजे के अनुसार, यहाँ पर पियाजे लिखा हुआ है, पियाजे के अनुसार मूर्त सक्रियात्मक अवस्था का समयकाल कौन सा होता है? आपके सामने चार विकल्प हैं, इसमें से आपको बताना है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा जो पियाजे के अनुसार मूर्त सक्रियात्मक अवस्था का जो समयकाल होता है वो सात से ग्यारह वर्ष का होता है। तो यहाँ पर बी वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, मानसिक विकास की औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था की मुख्य विशेषता है। दोस्तों आपको बताना है कि जो औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था है उसकी मुख्य विशेषता कौन सी है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा अमूर्त चिंतन। जो अमूर्त चिंतन है वो मानसिक विकास की औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था की मुख्य विशेषता है। तो यहाँ पर ए वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, बच्चों में बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान किसने की है? तो यहाँ पर सरल सा प्रश्न दोस्तों, शुरू में मैंने आपको बताया था चार विशिष्ट अवस्थाओं के बारे में, तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा पियाजे द्वारा। अगला प्रश्न है, पियाजे के अनुसार कौन से वर्ष से कम आयु के बालकों में संज्ञानात्मक परिपक्वता का अभाव पाया जाता है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, आपके सामने चार विकल्प है, छः वर्ष, नौ वर्ष, आठ वर्ष या फिर दस वर्ष। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा पियाजे के अनुसार छः वर्ष से कम आयु के बालकों में संज्ञानात्मक परिपक्वता का अभाव पाया जाता है। तो यहाँ पर ए वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस अवस्था में बालक परिकल्पनात्मक ढंग से समस्याओं पर विचार कर सकता है? महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, आपके सामने चार विकल्प हैं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा अमूर्त सक्रियात्मक अवस्था में बालक परिकल्पनात्मक ढंग से समस्याओं पर विचार कर सकता है। तो यहाँ पर ए वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के अधिगम के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार वह प्रक्रिया जिसके द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है कहलाती है। क्या कहलाती है? समायोजन, प्रत्यक्षण, स्कीमा या फिर समावेशन। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा वहाँ समावेशन कहलाती है। तो यहाँ पर डी वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है? कौन सी अवस्था है दोस्तों जिसमें बच्चा वह वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है? तो यहाँ पर सही आंसर होगा पूर्व सक्रियात्मक चरण में बच्चा वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है। तो यहाँ पर डी वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, वह अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है, संवेदी प्रेरक अवस्था में, औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था में, पूर्व सक्रियात्मक अवस्था में या फिर मूर्त सक्रियात्मक अवस्था में। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा मूर्त सक्रियात्मक अवस्था में बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है। तो यहाँ पर डी वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, जिन पियाजे का बाल विकास वर्गीकरण किस सिद्धांत पर आधारित है? महत्वपूर्ण प्रश्न है और सरल सा प्रश्न है, चार विकल्प देखकर ही आप इसका आंसर आसानी से लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा जो जिन पियाजे का बाल विकास वर्गीकरण है वो संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत पर आधारित है। तो यहाँ पर डी वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था जो कि जन्म से लगभग दो वर्ष आयु की होती है, इसके दौरान बच्चा सबसे बेहतर सीखता है। किसके द्वारा सबसे बेहतर सीखता है? चार विकल्प है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था के दौरान बच्चा इंद्रियों के प्रयोग द्वारा सबसे बेहतर सीखता है। यहाँ पर डी वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था है जिसमें बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन करना आरंभ करता है? कौन सी अवस्था है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प है। तो इसका सही आंसर है वह अवस्था औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था है। तो यहाँ पर हमारा बी वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के अनुसार बच्चा अमूर्त स्तर पर चिंतन, बौद्धिक क्रियाएं और समस्या समाधान किस अवस्था में करने लगता है? कौन सी अवस्था में करने लगता है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प हैं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था में बच्चा अमूर्त स्तर पर चिंतन, बौद्धिक क्रियाएं और समस्या समाधान करने लगता है। तो यहाँ पर हमारा सी वाला विकल्प सही रहेगा। अगला और लास्ट प्रश्न है, पियाजे के मतानुसार बालकों में वस्तु स्थिरता उत्पन्न होती है, किसमें होती है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प हैं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा जो पियाजे के मतानुसार बालकों में वस्तु स्थिरता उत्पन्न होती है वो मूर्त सक्रियात्मक अवस्था में होती है। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा डी वाला। तो जो आज के बत्तीस प्रश्न है दोस्तों वो कैसे लगे प्लीज़ मेरे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। और जो आज के बत्तीस प्रश्न है उसमें आपको कितने नंबर आए यहाँ भी मेरे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूले। और अगले वीडियो में दोस्तों जल्दी मिलते हैं, जब तक के लिए धन्यवाद।